Poshan tracker latest update 20.3।
Everyone, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ कि हमारे पोषण ट्रैकर के 20.3 के New update में क्या कुछ चेंजेस हुए हैं। हालांकि मैंने कल इस पर दो वीडियो अपने दोनों चैनलों पर डाला हुआ था, लेकिन अभी भी बहुत सारी सेविका बहनों का फ़ोन आ रहा है और उन्हें ठीक से कुछ समझ में नहीं आया है। तो नो डाउट मैं फिर से जो है कि इसको बारीकी से समझाने का प्रयास करूँगी। थोड़ा सा वीडियो लंबा हो सकता है लेकिन आपके लिए यूज़फुल होगा, इसलिए वीडियो को बड़े ध्यान से देखिएगा और पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। देखिए, सबसे पहले तो मैं आप लोगों को बताऊं कि इसमें क्या कुछ नया update आया है। तो नए update में सबसे पहले आप लोगों को मैं बता देती हूँ कि जो इसमें नया update आया है बेनिफिशरी को लेकर के, ठीक है, इसमें नया update जो आया है बेनिफिशरी को लेकर के, यानी कि हम लोग कोई भी लाभार्थी जोड़ते हैं तो पहले लाभार्थी जोड़ने के लिए हमें सबसे पहले क्या करना था, देखिए सबसे पहले हमें क्या करना रहता था कि जैसे ही कि हम लोग प्रेग्नेंट वुमेन में गए और उसके बाद से जो है कि हमें न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना रहता था। जैसे ही न्यू रजिस्ट्रेशन पे हम लोगों ने क्लिक किया और सभी डाटा सबमिट किया, उसके बाद से हमें क्या करना रहता था कि वेरीफाई के ऑप्शन पे जाना रहता था, ठीक है ना। यहाँ पे आप लोगों ने देखा हुआ है कि यहाँ पे लिखा हुआ है कि आधार वेरीफाई, यहाँ पे उसका जो है कि शो करने लगता था, या फिर जो है कि यहाँ से पहले वो रेड रहता था, उसके बाद से जो है कि ग्रीन होता था। लेकिन यहाँ देखिए ऑटोमेटिक, आज मैंने दो लाभार्थी ऐड किए हैं, आप लोग देखिए कि दोनों लाभार्थी को जो है कि ऑटोमेटिक या वेरीफाई कर लिया है। मैं आप लोगों को बताऊं, यह लाभार्थी ऐड करना आप लोग ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों मोड में कर सकते हैं। तो ये हो गया हम लोगों का फर्स्ट। अब सेकंड में चलिए मैं आप लोगों को बताऊं कि सेकंड New update में क्या दिया है, चलिए देखते हैं। सेकंड के New update में आप लोग देखिए कि यहाँ पे दे रहा है कि referral register. Referral register, सबसे पहले तो इस बात को ध्यान से समझिए कि रेफरल का मतलब क्या होता है, संदर्भ सेवाएं। संदर्भ सेवाएं हमें किसे देना रहता है, जो कि गंभीर रूप से जो है कि बच्चों का वजन अधिक जो है कि कम है या ओवरवेट है, या फिर जो है कि गर्भवती महिलाओं में जो है कि गंभीर रूप से कुछ समस्याएं दिख रही हैं, जैसे कि उनका वजन का कम होना इत्यादि, जो भी हम लोगों को डिटेल इसमें पोषण ट्रैकर में सबमिट करना है। और जब हम उसे सबमिट कर देते हैं तो उसको कौन से लाभार्थी किस कैटेगरी में आएंगे ये भी हम लोग जो है कि यहाँ से शो करते हैं। देखिए आप लोग को मैंने जो है कि इस मंथ का, ये कब आपको शो करेगा ये भी ध्यान दीजिए कि ये शो कब करेगा। यह शो तभी करेगा जब आप लोगों ने अपना ग्रोथ मॉनिटरिंग 100% कर रखा है।
ठीक है, देखिए इसमें मैंने ग्रोथ मॉनिटरिंग हंड्रेड परसेंट कर रखा है तो मेरे में फोर बच्चे जो है कि सैम चिल्ड्रन में आए हैं और अंडर वेट चिल्ड्रन में भी जो है कि चार बच्चे आए हैं। चार तो हमें जो है कि रेफरल सेवाओं के कैटेगरी में किन बच्चों को रखना है तो यही चार बच्चे हैं। ठीक, उसके बाद से देखिए न्यू बॉर्न में भी जो है कि लो बर्थ वेट का एक बच्चा है। यानी कि लो बर्थ वेट किस कैटेगरी में आएगा, जिस बच्चे का जो जन्म के समय वज़न ढाई किलो से कम है। उसके बाद से जो है कि जैसे ही हम लोग रेफरल कैटेगरी को क्लिक करते हैं, यहाँ देखिए आप लोग अभी जो है कि children refer to health care, यानी कि हम लोगों का यही काम रहता है कि पहचान करके पीएचसी के लिए जो है कि हम लोगों को रेफ़र करना रहता है। ठीक, तो इसमें अभी जो है कि पीएचसी पे कैसे हम लोग रेफ़र करेंगे और कैसे जो है कि इसमें नाम दर्ज करेंगे उसके बारे में अभी कोई update नहीं दिया है, केवल वह एक नया ऑप्शन जोड़ दिया है। इसको हम लोग चाहें तो मोर के ऑप्शन में जा कर के यहाँ से भी हम लोग चेक कर सकते हैं। आप लोग देखिए जैसे हम लोग मोर के ऑप्शन में जाएंगे यहाँ पे दे रहा है रेफरल रजिस्टर, ठीक है, देखिए, और देख child refer data not found, यानी कि अभी जो है कि इसका डाटा फाउंड नहीं कर रहा है, तो इसमें जो है कि इस प्रकार से शो कर रहा है। ठीक है, तो आप लोगों को समझ में आ गया कि क्या कुछ इसमें जो है कि नया update दिया हुआ है और किस प्रकार से इसमें काम करना है। मैं आप लोगों को बताऊं कि जो भी हम लोग को काम करना है बिना लोड के करना है। ठीक है, ज़रा सा भी हम लोगों को अपने दिमाग पे प्रेशर नहीं लेना है कि कैसे होगा कैसे नहीं होगा। आप लोगों को बस समय समय पर मेरा जो भी वीडियो आता है चैनल सब्सक्राइब करके और नोटिफिकेशन ऑन करके रखिए। नोटिफिकेशन के माध्यम से आप लोगों को सब जानकारी मिलती रहेगी कि क्या कुछ नया update आया है और क्या कुछ जो है कि हमें नए तरीके से करना है। ठीक है, तो उम्मीद है आप लोगों को मेरे द्वारा लाई गई यह जानकारी पसंद आई। यदि वीडियो पसंद आए तो एक लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, आंगनबाड़ी के व्हाट्सएप ग्रुप में जरूर शेयर करें। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।